अब इसके बाद खालिल्स डिलेमा है, ये तुम लोग को पढ़ने के लिए दिया हुआ है, तो मैं इसको पढ़ के तुम्हारा ये इंटरेस्ट नहीं गंवाना चाहता हूँ। इससे एग्जाम में एक को क्वेश्चन नहीं आता है, कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है इससे एग्जाम में, बस ये तुम लोग के इंटरेस्ट के लिए विक्रम बेताल का स्टोरी। अब इसके बाद चलो आगे चलते हैं, फॉर्म्स ऑफ Power Sharing. अब अगर हम लोग Power Sharing करते हैं तो आखिर उसको करते कैसे हैं, तो देखो मॉडर्न डेमोक्रेसीज में पावर कई टाइप्स में बढ़ती है। जैसे पावर शेयर होती है डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट में, ये जो हम लोगों ने पढ़ा है बचपन से, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, तो इन तीनों में बांट दिया जाता है पावर को। इसे हम लोग हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर कहते हैं, क्योंकि इसमें जो गवर्नमेंट रहता है वो डिवाइड हो जाती है सेम लेवल में, मतलब तीनों का लेवल इसमें बराबर रहता है। एग्जीक्यूटिव भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी लेजिस्लेचर, और जुडिशरी भी उतनी इंपॉर्टेंट है जितनी लेजिस्लेचर। ये तीनों आपस में एक दूसरे की पावर्स को कंट्रोल करते हैं और इसमें जुडिशरी एक मेन रोल प्ले करती है, क्योंकि वो सभी को देखती है कि सारा काम सही से हो रहा है कि नहीं। अगर किसी को नहीं पता है कि जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर क्या है तो बता देता हूँ कि लेजिस्लेचर वो चीज होती है जो लॉज बनाते हैं। इसके बाद एग्जीक्यूटिव, कार्यपालिका, इसमें कौन कौन आते हैं? Prime minister, president, prime minister की कैबिनेट और मेनली पुलिस, पुलिस, आर्मी, ये सब एग्जीक्यूटिव में आती है। जो लेजिस्लेचर जो कानून बनाता है उसको एग्जीक्यूट करवाते हैं ये लोग, मतलब पालन करवाने का काम इन लोगों का होता है, एग्जीक्यूटिव का। इसके बाद आती है जुडिशरी, जो कि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव दोनों पे नजर रखती है। जुडिशरी में सारे कोर्ट, जज, ये सब आ जाते हैं, तो ये लुक आफ्टर करती है सभी के ऊपर। ये हो गया power sharing among different organs of government. मुझे लगता है इससे तुम लोग को पता चल गया होगा, अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये याद रखना कि ये हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है, क्योंकि इसमें सभी लोगों के पास सिमिलर पावर रहती है, ना कोई कम ना कोई ज्यादा, ऐसा नहीं, सब एक जैसे। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं power sharing among different levels of government, मतलब कि गवर्नमेंट की डिफरेंट लेवल्स बना देना, जैसे कि यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट, दोनों एक ही है। इसके बाद लोकल गवर्नमेंट, इंडिया में थ्री टायर्स गवर्नमेंट है। थ्री टायर मतलब बाइक वाला टायर नहीं, ये थ्री टायर कहा जाता है, टी I E R, मतलब कि थ्री टाइप्स की गवर्नमेंट, थ्री लेवल्स की गवर्नमेंट। इसके बारे में हम लोग फेडरलिज्म चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, तो अभी उतना टेंशन मत लो, बस थोड़ा बहुत जान लो कि यूनियन गवर्नमेंट रहता है वो, देखो जैसे अभी मोदी जी प्राइम मिनिस्टर हैं, वो ये तो नहीं जानेंगे ना कि तुम्हारे गांव की रोड नहीं बनी हुई है या फिर रोड पे बहुत गड्ढे हैं या फिर तुम्हारा दूध वाला तुमसे ज्यादा पैसे ले रहा है, ये सब तो नहीं जानेंगे। सो इन सब कामों को डिवाइड कर दिया जाता है गवर्नमेंट्स में, तो इसी वजह से गवर्नमेंट के डिफरेंट लेवल्स बना दिए जाते हैं, जिससे हर गवर्नमेंट का काम इजी हो जाए और पूरी पावर किसी एक के हाथ में ना आए। इसमें यूनियन गवर्नमेंट के पास थोड़ी सी कंपैरेटिवली ज्यादा पावर रहती है, इसके बाद स्टेट गवर्नमेंट के पास उससे थोड़ी कम, इसके बाद लोकल गवर्नमेंट के पास उससे थोड़ी कम। इंडिया में ये तीनों गवर्नमेंट इंडिपेंडेंट और इंटरकनेक्टेड दोनों रहती हैं। मतलब कि इंडिया में स्पेशल काम बांट दिए जाते हैं सभी लेवल ऑफ गवर्नमेंट के लिए, जिसे हम लोग यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट कहते हैं। यूनियन लिस्ट में क्या होता है, वो सारे काम जो यूनियन गवर्नमेंट को करने हैं वो दिए रहते हैं, और वो सारे काम जहां पर स्टेट गवर्नमेंट अपना काम करेगी वो स्टेट लिस्ट में रहता है। जो दोनों लोगों को साथ में करना रहता है उसे हम लोग कंकरेंट लिस्ट कहते हैं। इसके बारे में हम लोग अगले चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे, उससे और भी तुम लोग को अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फालतू में इस चैप्टर के वीडियो को क्यों लंबा करना जब उसमें भी पढ़ना ही है। सो, देखो, इसमें तुम लोग बस जान लो कि पंचायती राज जो कि लोकल गवर्नमेंट हो गई, स्टेट गवर्नमेंट हो गई और यूनियन गवर्नमेंट हो गई, उनके अपने स्पेसिफिक काम रहते हैं और इससे पावर बट जाती है कई लोगों में, और इससे डिक्टेटरशिप आने का खतरा जो रहता है वो कम हो जाता है। इसके बाद Power Sharing का एक और तरीका है कि हम लोग पावर को सोशल ग्रुप्स में भी डिवाइड कर दें। जैसे कि बेल्जियम में कम्युनिटी गवर्नमेंट आई थी जो कि वहां के लोगों के, वहां के एथनिक कंपोजिशन को समझती थी और वहां के जो डिफरेंट कम्युनिटीज थी उनके लिए भी काम करती थी। इससे फायदा क्या होता है कि इससे कोई भी सोशल ग्रुप हो, मान लो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, कोई ऐसी क्लास हो जो मार्जिनलाइजेशन से पीड़ित हो, जिसको गवर्नमेंट ध्यान ना दे रही हो जिसके ऊपर, उससे क्या होता है ये जो सोशल ग्रुप्स हैं, जो कम्युनिटी गवर्नमेंट है, ये सब उनको एम्पावर कर सकती है, उनको थोड़ा आगे ले जा सकती है, गवर्नमेंट से बात कर सकती है, जिससे सभी लोगों को अपना अस्तित्व मिले, जिससे सभी लोगों को इक्वालिटी की नजर से देखा जा सके। इसके बाद हम लोग Power Sharing पॉलिटिकल पार्टीज में भी कर सकते हैं। जैसे कि कोई भी एक पार्टी को बचपन से ही अधिकार नहीं रहता है कि वो हमेशा ही रूल करेगी। ये कैसे रूल करती है? जब जनता उनको चूज करती है और उनको एक लीडर बनाती है, उनको मेजोरिटी देती है, तभी वो लोग गवर्नमेंट बनाते हैं। इसका मतलब जो वहाँ के लोग हैं, जो किसी भी कंट्री के जो पीपल हैं, उनका डायरेक्ट कनेक्शन हो जाता है गवर्नमेंट से, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज रहती हैं। अब पॉलिटिकल पार्टीज लोगों को अधिकार देती हैं कि वो चॉइस कर सके कि वो किसको अपना राजा मानना चाहते हैं, किसको अपना लीडर चुनना चाहते हैं, तो जनता उसको चुन सकती है। अब यही अगर ये लोग ना होती, पॉलिटिकल पार्टीज अगर नहीं होती, तो किसी भी कंट्री के जनता को ये अधिकार नहीं रहता कि वो किसी और गवर्नमेंट को चूज कर सके। जैसे कि चाइना में सिंगल पार्टी सिस्टम है, वहां पर हमेशा एक पार्टी का प्रेसिडेंट वहां का लीडर बनता है, भले ही उसके अंदर पार्टी में चुनाव होते हैं, लेकिन उससे क्या होता है कि वहां के लोगों के पास ये अधिकार नहीं रहता है, कई ऑप्शंस नहीं रहते हैं, जो पार्टी ने डिसाइड किया वही बनेगा वहां का प्रेसिडेंट। सो पॉलिटिकल पार्टीज भी इस तरीके से Power Sharing में मदद करती हैं। अब तक हम लोगों ने ये देखा कि Power Sharing बहुत इंपॉर्टेंट रहता है किसी भी देश के लिए और हम लोग उसको तरीके से Power Sharing कर सकते हैं। Vertical power sharing, horizontal power sharing, इसके बाद पॉलिटिकल पार्टीज बनाना, सोशल ग्रुप्स बनाना, जिससे पिछड़े क्लास के लोगों को भी आगे आने का मौका मिले। सो, इन सब चीजों से एक Power Sharing अच्छे से चल सकता है और इन्हीं सब चीजों से Power Sharing चलता है इंडिया में भी। तो ये सब याद रख लो, कोई भी अगर क्वेश्चन आ जाए इंडिया पे या फिर किसी भी देश पे तो अच्छे से तुम लोग लिख लोगे। तो अब तुम लोग सोच रहे होगे कि इस चैप्टर में किस तरीके के क्वेश्चन आंसर आते हैं, कैसे क्वेश्चन आते हैं, प्रीवियस ईयर में कैसे आए थे, कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो अगर ये सब दिमाग में है तुम लोग के कि तुम लोग को नहीं पता चल रहा है कि कैसे क्वेश्चंस आएंगे, तो यहाँ पर एक वीडियो आ रहा होगा, उस पर क्लिक करो जिसमें तुम लोग को प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चन आए हैं इस चैप्टर से सारे के सारे ए टू जेड मिल जाएंगे, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे, सभी लेटेस्ट क्वेश्चन जो नए आना शुरू हुए हैं वो सब मिल जाएंगे, one marks, three marks, five marks जितने भी क्वेश्चंस आए हैं वो सब तुम लोग को मिल जाएगा। और जनरल में मैं बता देता हूँ नॉर्मल कि इस चैप्टर से ये बेल्जियम और श्रीलंका वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हॉरिजॉन्टल Power Sharing किसको कहते हैं, वर्टिकल Power Sharing किसको कहते हैं, ये सब बस बहुत इंपॉर्टेंट है। और यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, ये सब थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद और कुछ नहीं है इस चैप्टर में, बस इतना ही याद कर लेना, पूरा चैप्टर अच्छे से हो जाएगा। और अगर फिर भी कोई शक है, क्वेश्चन आंसर वाले वीडियो पे जाकर तुम लोग देख सकते हो, उस वीडियो में मैंने अच्छे से समझाया भी है, तो उधर जाके देख सकते हो। इसी के साथ ये वीडियो खत्म होता है। Thanks for watching. खुद भी बचो, कोरोना वायरस से भी बचते रहो। क्लास टेंथ के लिए बेस्ट ऑफ लक।
कृपया ध्यान दीजिए। कृपया ध्यान दीजिए।
मिस्टर लोवा लोवा तेरी आंखों का जादू, मिस्टर लोवा लोवा तेरी बातों का जादू, मिस्टर लोवा लोवा मेरा दिल धड़काए, मिस्टर लोवा लोवा मेरी जान ये जाए।